दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों बहुत ज़्यादा डिमांड आ रही थी, बहुत ज़्यादा लोगों का comment आ रहा था। आज मैं आप लोगों को मसौढ़ी से पटना की ओर का जो भी अपडेट है इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं। बहुत ज़्यादा डिमांड होने के कारण आज मैं आप लोगों का वो जो डिमांड है वो पूरा कर रहा हूं और मैं आप लोगों को अभी पटना की तरफ लिए चलूँगा और जो भी रास्ते में आपको नया नया अपडेट मिलेगा आप लोगों को इस वीडियो में बताते चलूँगा। तो चलिए देर न करते हुए मैं आप लोगों को पटना की ओर लिए चलता हूं और चल करके दोस्तों जितना भी इस रोड में अभी नया अपडेट मिलेगा वो सारा का सारा अपडेट मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। दोस्तों तो अब मेरी बाइक जो है पटना की ओर निकल चुकी है। मैं मसौढ़ी से आपको इस वीडियोज़ में नदमा होते हुए, पोठी होते हुए पुनपुन तक का अपडेट्स इस वीडियोज़ में देने वाला हूं कि इस रोड से अगर आप लोग आ रहे हैं तो आपको क्लीन कहां तक रोड मिलेगी, मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूं। दोस्तों इस जगह पर अभी आपको एक हरा रंग का मकान दिखाई देगा। दोस्तों ये हमारे शहीद जो संजय सिन्हा है उन्हीं का ये मकान है और ये पुलवामा अटैक में शहीद हो गए थे। तो इसी बाईपास के किनारे उनका आवास है मसौढ़ी में। अगर आप लोग इस आवास को देखना चाहते हैं, उनके परिवारजनों से मिलना चाहते हैं, तो अगर आप लोग इस हाईवे से आ रहे हैं तो इस जगह पे मिल सकते हैं। अब दोस्तों मेरा जो कारवां है आगे की ओर निकल चुका है और अभी तक जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि इधर जो भी सड़क का काम है, हाईवे का काम है, वो पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुके हैं, जैसा कि आप लोग वीडियो में देख भी रहे हैं। तो दोस्तों चलिए मैं अभी आपको आगे लिए चलूँगा, नदमा लिए चलूँगा, पोठी लिए चलूँगा और पुनपुन लिए चलूँगा। और दोस्तों ये तीनों जगह का फुली अपडेट्स देने वाला हूँ इस वीडियो में। जैसा कि दोस्तों आप लोग बिल्कुल देख रहे हैं कि ये रोड जो है इधर कंप्लीट हो चुकी है। अगर आप लोग गया की ओर से आ रहे हैं तो इधर बेधड़क आप आ सकते हैं, किसी तरीके का आपको कोई रुकावट कहीं भी अभी मिलने वाला नहीं है। पोठी तक दोस्तों आप बिल्कुल इस हाईवे से आ सकते हैं। पोठी के आगे क्या होगा चलिए मैं आप लोगों को आगे इस वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों इधर मैं इस हाईवे से जब जा रहा था तो इधर मैंने देखा कि एक भी अभी तक सीसीटीवी जो कैमरे हैं इधर अभी नहीं लगे हैं और इधर जो यात्री शेड जो है वो भी बहुत कम संख्या में बनाए गए हैं। धीरे धीरे इस यात्री शेड का भी इस हाईवे पे निर्माण हो रहा है, जो कि मैं आगे आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। बिल्कुल इधर जो भी हाईवे है एकदम पूरी तरीके से नीट एंड क्लीन बन करके रेडी है, आप सरपट यहाँ से जा सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर एक देख रहे हैं कि एक कार जो है पूरी तरीके से एक्सीडेंट हो चुका है। तो मैं आप लोगों से निवेदन यही करूँगा कि अगर आप लोग इस हाईवे से आ रहे हैं तो कृपया करके अपनी जो बाइक है या फोर व्हीलर है या जिससे भी आप इस हाईवे पर सफ़र कर रहे हैं वो अपना नियंत्रण में ही चलाएं, क्योंकि दोस्तों ज़िंदगी ये काफ़ी अनमोल है।
और दोस्तों आगे जो आप टर्निंग देख रहे हैं, यहाँ से आप मसौढ़ी जा सकते हैं शर्मा होते हुए। रेलवे क्रॉसिंग है आगे, और इस क्रॉसिंग पार करके शर्मा होते हुए आप मसौढ़ी तक जा सकते हैं। यहीं से आपको लिंक पथ के द्वारा रेलवे लाइन को टप जाना है और टप करके सीधे आप लोग शर्मा होते हुए और मसौढ़ी की ओर जा सकते हैं। अब दोस्तों कुछ ही क्षण में नदमा आने वाले हैं और नदमा तक जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि जो हाईवे है बिल्कुल नीट एंड क्लीन बना हुआ है, कहीं भी आपको आने में कोई परेशानी नहीं होगी। इधर भी दोस्तों आपको पेट्रोल पंप जो होते हैं वो सड़क के किनारे आप लोगों को मिल जाएंगे, कहीं भी कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। और सड़क के सुरक्षा के लिए दोस्तों आप देख रहे हैं कि दोनों तरफ लोहे के गड्ढे लगाए गए हैं ताकि किसी तरीके का कोई भी एक्सीडेंट इस हाईवे पे ना हो। दोस्तों ज़िंदगी काफ़ी अनमोल है, मैं बार बार आप लोगों से यही निवेदन करूंगा कि जो भी गाड़ी लेकर के इस हाईवे पे आते हैं वो नियंत्रण में ही चले। और एक खुशखबरी और है दोस्तों कि जो नेशनल हाईवे था पहले 83 था, लेकिन इसका नामकरण करके चेंज कर दिया गया है। अब ये नेशनल हाईवे बाईस ट्वेंटी टू के नाम से जाने जाएंगे। दोस्तों इधर आप लोगों को कहीं भी कोई परेशानी नहीं होने वाली है, क्योंकि इधर जो भी हाईवे है पूरी तरीके से बन करके रेडी है। जैसा कि आप लोग वीडियो में देख भी पा रहे हैं, डिवाइडर पे काफ़ी सुंदर सुंदर पौधे लगाए गए हैं, फूलों का पौधा लगाया गया है जो कि देखने में काफ़ी सुंदर लगते हैं। हर जगह पे दोस्तों जहाँ पे टर्निंग है या कहीं पे ऐसे डेंजर जोन है उस जगह पे लोहे के गड्ढर किनारे लगाए गए हैं, जैसा कि आप लोग वीडियो में देख भी रहे हैं। बिल्कुल नीट एंड क्लीन आप लोगों को इस हाईवे पे मिलेगा आने के लिए। बस दोस्तों कुछ ही मिनट में हम लोग नदमा पहुंचने वाले हैं। तो दोस्तों आप लोग देख रहे हैं कि अगर आप लोग गया से आ रहे हैं तो नदमा तक तो आपको किसी भी तरह की कोई भी परेशानी नहीं होने वाली है। अब दोस्तों नदमा से आगे भी मैं आप लोगों को इस वीडियो में अपडेट बताने वाला हूं कि नदमा से आगे इस हाईवे का क्या कंडीशन है। इधर दोस्तों किनारे जो भी गड्ढर का काम है अभी जोरों शोरों से चल रहा है, लगाया जा रहा है ताकि भविष्य में किसी तरीके का कोई एक्सीडेंट ना हो। और दोस्तों इस नेशनल हाईवे पर आप लोगों को खाने पीने के लिए सभी चीज़ें मौजूद हैं, जगह जगह पर रेस्टोरेंट है। और यहाँ से दोस्तों आप इस लिंक पर से नदमा बाजार में जा सकते हैं। अब मेरा जो कारवा है दोस्तों नदमा से आगे बढ़ चुका है और यहाँ भी देख रहे हैं कि साइड में यात्री शेड भी बनाया जा रहा है। जगह जगह पे यात्री शेड इस नेशनल हाईवे पे बनाया जा रहा है, जो कि एक अच्छी पहल है।
और बिल्कुल नदमा तक आपको किसी भी तरह का आने में कोई परेशानियां नहीं होगी। दोस्तों आप यहाँ पर बोर्ड में भी देख रहे हैं कि 22 हो चुके हैं, ये जो हाईवे है एक तिरासी से हट करके 22 हो चुके हैं। जगह जगह पे आपको बाईस एन एच बाईस का जो बोर्ड है वो आप लोगों को देखने के लिए इस हाईवे पे मिल जाएगा। तो अब दोस्तों ये नेशनल हाईवे 83 ना होकर के 22 के नाम से जाने जाएंगे। अब दोस्तों कुछ ही देर में मैं पोठी आने वाला हूं और पोठी तक मैं आप लोगों को न्यू अपडेट्स बता दूं कि पोठी तक दोस्तों आपको आने में कहीं भी किसी भी तरह का आपको कोई परेशानी इस नेशनल हाईवे पे बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। जैसा कि आप लोग वीडियो में देख रहे हैं कि पूरी तरीके से दोस्तों ये जो नेशनल हाईवे है बन कर कर के तैयार है, सज धर कर तैयार है। और जगह जगह पर इधर भी आपको डिस्प्ले मिल जाएंगे, स्वचालित डिस्प्ले। उस पर पता नहीं आगे चल कर के क्या प्रसारित किया जाएगा। जैसे ही उस पर कुछ प्रसारित होगा मैं आप लोगों को पुनः फिर वीडियो के माध्यम से इस अपडेट के बारे में आपको बताऊंगा। जो भी इस नेशनल हाईवे पे छोटे बड़े ओवरब्रिज हैं वो भी बन करके रेडी हो चुके हैं, पुल पुलिया है वो भी बन करके रेडी हो चुके हैं। दोस्तों पोठी तक अभी आपको किसी तरीके का कोई परेशानी नहीं होने वाला है। अगर आप लोग आ रहे हैं गया की ओर से तो पोठी तक बेधड़क आप यहाँ तक निश्चिंत होकर के आ सकते हैं। कहीं भी आपको दोस्तों किसी तरीके का कोई भी परेशानी इस नेशनल हाईवे पे बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। जैसा कि आप लोग वीडियो में बिल्कुल देख पा रहे हैं कि एकदम पूरी तरीके से जो भी नेशनल हाईवे है वो चकाचक अवस्था में आप लोगों को दिखाई दे रहा है। मेरा कारवां है जो लगातार आगे बढ़ता जा रहा है, आगे बढ़ता जा रहा है और कहीं से भी कोई अभी तक मुझे परेशानी नज़र नहीं आई है। दोस्तों यहाँ पर एक बोर्ड ज़रूर लगे हुए हैं, यहाँ पर देख रहे हैं रोड क्लोजेज, लेकिन दोस्तों ये भी बन करके यहाँ पर रेडी है, थोड़े ही दिन में ये भी हट जाएंगे। आप बेधड़क होकर के इस नेशनल हाईवे पे आ सकते हैं। कहीं से भी दोस्तों आप लोगों को किसी तरीके का कोई परेशानी नहीं होने वाली है। बस दोस्तों यहाँ पर भी आप देख रहे हैं कि एक यात्री शेड का निर्माण जोरों से चल रहा है। अभी तक दोस्तों इधर एक भी मुझे सीसीटीवी कैमरे दिखाई नहीं दिए हैं, हो सकता है बाद में इधर भी लगाया जाएगा। और यहाँ पर आपको एक स्वचालित जो डिस्प्ले होता है बड़ा सा वो लगाया जा चुका है, जैसा कि आप लोग वीडियो में देख रहे हैं। और इस स्वचालित डिस्प्ले पर दोस्तों आगे चल करके क्या प्रसारित होंगे अभी तो पूरी तरीके से जानकारी नहीं है, लेकिन भविष्य में जब इस पर कुछ भी ऐसा डिस्प्ले होगा तो इसके बारे में मैं आप लोगों को अगली वीडियो में अपडेट्स के बारे में बताऊंगा। और दोस्तों रोड के किनारे बड़े-बड़े बोल्डर भी लगाए गए हैं, जो कि मैं आगे आप लोगों को दिखाने वाला हूं। आप यहां पर देख सकते हैं कि रोड के नीचे में बड़ा-बड़ा बोल्डर से रोड को सुरक्षित किया गया है, ताकि बरसात में जब वर्षा का पानी आए तो जो नेशनल हाईवे का मिट्टी है वो कट करके नीचे न गिरे। इसके लिए दोस्तों लगभग लगभग सभी जगह पे इसी तरीके से बड़े-बड़े पत्थर लगा करके और मिट्टी रोकने का भी कार्य काफ़ी जोरों शोरों से चल रहा है।
आप यहाँ पर भी देख रहे हैं रोड के किनारे जो लोहे का जो गड्ढर है वो उसका जो पाइलिंग है वो लगभग लगभग हो चुका है और घेराबंदी का कार्य अभी यहाँ पर नहीं हुआ है। कुछ ही दिनों में दोस्तों यहाँ पर भी घेराबंदी का कार्य हो जाएंगे। जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे हैं एन एच बाईस, तो मैंने पहले ही आपको बताया था कि ये नेशनल हाईवे 83 के नाम से जाना जाता था, जो कि इसका नामकरण चेंज कर दिया गया है और ये अब नेशनल हाईवे 22 के नाम से जाना जाएगा। तो चलिए दोस्तों अब मैं आप लोगों को आगे लिए चलता हूँ। यहाँ पर भी जो पुल थे वो भी पूरी तरीके से बन चुके हैं, बन करके एकदम पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुके हैं। इधर किसी भी तरह का दोस्तों अगर आप लोग आ रहे हैं तो कोई परेशानी आपको नहीं होने वाली है। अब दोस्तों मैं आगे आपको अपडेट्स के बारे में बताने वाला हूं कि अब यहां से आगे आप इस हाईवे से जा सकते हैं या नहीं जा सकते हैं। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक दोस्तों। और ये वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और comment करके दोस्तों ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। और अभी तक दोस्तों आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर आप लोगों को हर तरह के धार्मिक वीडियो देखने के लिए मिलेंगे, हर तरह के ब्लॉग वीडियो जो होते हैं देखने के लिए मिलेंगे, हर तरह के जो न्यू अपडेट्स आते रहेंगे आपको इस वीडियो के माध्यम से इस चैनल पर आप लोगों को मिलते रहेंगे। अब दोस्तों इस जगह पे थोड़े बहुत कार्य बचे हुए थे, उसको भी रात दिन एक करके कंप्लीट किया जा रहा है। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि ये भी जो पुल का काम है वो लगभग लगभग पूरा हो चुका है। तो दोस्तों एक तरह से आप मान सकते हैं कि अगर आप लोग गया से आ रहे हैं तो पोठी तक आप लोगों को किसी भी तरह की का कोई परेशानी इस नेशनल हाईवे पे नहीं होने वाला है। बेधड़क आप लोग आ सकते हैं। लेकिन दोस्तों जब भी ड्राइव करें तो अपने नियंत्रित में ही करें, क्योंकि दोस्तों ज़िंदगी बहुत ही अनमोल है, दोबारा नहीं मिलती है। अब दोस्तों कुछ ही देर में हम लोग पुनपुन पहुंचने वाले हैं। तो पुनपुन के पहले दोस्तों एक ओवरब्रिज है, उसके नीचे से रेलवे लाइन गई है, जो कि अभी नया जंक्शन बना है जटडुमरी जंक्शन, उससे दोस्तों दनियामा तक यहाँ से रेलवे लाइन गई है और उधर से आपको नेवरा से आई है। तो इस जगह पे बहुत ही तीव्र गति से कार्य हो रहा है। तो दोस्तों अगर आप लोग इस नेशनल हाईवे से आ सकते हैं तो इस जगह से आपको फिर लिंक पथ से पोठी का जो लिंक पथ है उसी से जाना होगा, क्योंकि आगे जो है रास्ता अवरुद्ध है, जो कि मैं आप लोगों को इस वीडियोज़ में दिखाने वाला हूँ। काफ़ी तीव्र गति से उस जगह पे कार्य चल रहे हैं और मुझे पूर्ण विश्वास है कि ये जो ओवरब्रिज है बहुत ही जल्द बन करके तैयार हो जाएंगे। मैं आप लोगों को कुछ ही क्षण में उस जगह पे लिए चलूँगा और चल करके वो जो निर्माण कार्य चल रहे हैं उसको भी आप लोगों को इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ।
बहुत ही सुंदर इस नेशनल हाईवे का निर्माण किया गया है दोस्तों। ये केंद्र सरकार का प्रोजेक्ट था जो बहुत दिनों से अटका पड़ा था। इधर कुछ वर्षों से इसमें बहुत ही तीव्र गति से कार्य करके और इस नेशनल हाईवे का निर्माण कर लिया गया है, जो कि दोस्तों मान के चलिए कि अट्ठानवे परसेंट इस नेशनल हाईवे का कार्य हो चुके हैं। दोस्तों आगे आप लोग देखेंगे कि उस ओवरब्रिज का कार्य जो है काफ़ी तेज गति से चल रहा है। यहाँ दोस्तों बहुत ही एक सुंदर रेस्टोरेंट है बाबा रिसोर्ट के नाम से। अगर आप लोग इस नेशनल हाईवे से आ रहे हैं तो बाबा रिसोर्ट में रुक करके और बाबा रिसोर्ट का आनंद भी ले सकते हैं। काफ़ी सुंदर ये रिसोर्ट बनाया गया है। हालांकि बहुत पुराना रिसोर्ट है, लेकिन नया लुक में अभी आप लोगों को देखने के लिए ये बाबा रिसोर्ट मिलेंगे। इधर भी दोस्तों जो किनारे का पाइलिंग का कार्य है लगभग लगभग देख रहे हैं कि सभी जगह पूर्ण हो चुके हैं, बस इसका घेराबंदी का जो कार्य है वो बाकी है। और दोस्तों यहाँ से आप लोग पोठी के लिए जो लिंक पथ है वहाँ पर यहाँ जा सकते हैं। बस दोस्तों थोड़ी ही देर में उस ओवरब्रिज के पास आप लोगों को लिए चलूँगा और चल करके उस निर्माण कार्य को आप लोगों को दिखाऊंगा कि कितना तीव्र गति से उस ओवरब्रिज पे कार्य हो रहे हैं। दोस्तों आप देख रहे हैं कि सभी जगह पे इधर जो यात्री शेड है वो लगभग लगभग बन करके रेडी है। तो दोस्तों अब हम लोग पुनपुन के पास पहुंचने वाले हैं, जहां पर ओवर ब्रिज का कार्य तीव्र गति से चल रहा है। अगर दोस्तों आप लोग इस नेशनल हाईवे से आ रहे हैं तो इसी इसी जगह से आप लोगों को टर्न लेना होगा, क्योंकि इसके आगे दोस्तों अभी ये नेशनल हाईवे पूरी तरीके से अवरुद्ध है। इसके आगे आप लोग अभी इस नेशनल हाईवे से नहीं जा सकते हैं। मैंने जो आगे रास्ता दिखाया लिंक, वहीं से आप लोग को टर्न होकर के और जो सहायक रोड है उस रोड से आगे आपको डुमरी तक जाना होगा। उसके बाद दोस्तों पुनः इस हाईवे पे चढ़ करके आप लोग पटना तक जा सकते हैं। तो दोस्तों आप देख रहे हैं कि मैं उस जगह पे आ चुका हूं और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि काफ़ी तीव्र गति से इस ओवरब्रिज का कार्य चल रहा है। इसके आगे रास्ता बिल्कुल क्लोज है दोस्तों, इसके आगे आप लोग इस हाईवे से नहीं जा सकते हैं। बगल वो सामने जो आप लोगों को दिखाई दे रहा है वो भी ओवरब्रिज है। इसी जगह पर काफ़ी तेज गति से निर्माण कार्य चल रहा है, जैसा कि आप लोग इस वीडियो में देख रहे हैं। और आशा करता हूं दोस्तों कि ये जो ओवरब्रिज है बहुत जल्द बन करके तैयार हो जाएगा, तो बिल्कुल पटना तक आप लोग इस नेशनल हाईवे से सरपट यात्रा कर सकते हैं। कहीं से भी कोई आप लोगों को परेशानी नहीं होने वाला है। रात दिन इस ओवरब्रिज पे वर्क चल रहे हैं। इसके आगे जाने की मनाही थी दोस्तों, इसलिए मैं आगे नहीं जा सका और यहीं से मैं आपको टर्न होकर के जो सहायक रोड है उस रोड से लिए चलूँगा और चल करके दोस्तों आपको जट डुमरी जो जंक्शन है वो भी आप लोगों को इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। और दोस्तों कहाँ से आप लोग टर्न करके पुनः इस हाईवे को पकड़ सकते हैं उसको भी दोस्तों मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। यहीं से दोस्तों आप लोगों को टर्न होकर के और ये जो पहले का जो सड़क है इसी सड़क से आपको जट डुमरी तक आप लोगों को जाना होगा। इसी जगह से टर्न लेकर के और आप जट डुमरी तक जा करके और पुनः दोस्तों इस नेशनल हाईवे पे आप जा सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर देख रहे हैं कि एक अंडरग्राउंड रोडें हैं जो कि यहाँ पर ऊपर से इसको छावनी में तब्दील किया जा रहा है ताकि जो भी बरसात का पानी हो इस अंडरग्राउंड में पानी ना जमा हो। और अगर दोस्तों अगर इस ऊपर में जो देख रहे हैं जो करकटें लगाई जाएंगी, अगर ये नहीं लगेगा तो इस जो अंडरपास जो रोड है इसमें बरसात का पानी भर जाने के कारण ये जो रास्ता है अवरुद्ध हो सकता है। इसलिए दोस्तों इसको ऊपर से करकट दे करके इसको पूरी तरीके से पैक करने का काम काफ़ी तेज गति से किया जा रहा है, जैसा कि आप लोग इस वीडियो में देख रहे हैं। काफ़ी सुंदर देखने में इस जगह पे लगता है। दोस्तों इस जगह पे आने के बाद पता ही नहीं चलता है कि हम लोग कहाँ आए हुए हैं। बस दोस्तों थोड़ी ही देर में हम लोग जट डुमरी जंक्शन स्टेशन पे आने वाले हैं और इसी जगह से पुनः उस नेशनल हाईवे पे हम लोग फिर जाएंगे, जहां से दोस्तों आप लोगों को पटना जाने के लिए वो नेशनल हाईवे पुनः मिल जाएंगे। देख रहे हैं कि जो जट डुमरी का जो स्टेशन है, जंक्शन है, वहाँ भी दोस्तों युद्ध स्तर पे कार्य चल रहे हैं, क्योंकि दोस्तों बहुत ही जल्द इस जंक्शन से आपको दनियामा के लिए, नेवरा के लिए गाड़ियाँ मिलेगी। इस जगह पर थोड़ा बहुत आप लोगों को कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन दोस्तों बहुत ही कम समय में आप लोगों को उस ओवरब्रिज का जो कार्य चल रहा है पूरा हो जाएगा, तो आप लोग उस हाईवे से डायरेक्ट पटना आप लोग जा सकते हैं।
और जो सामने जो दोस्तों आप लोगों को ओवरब्रिज दिखाई दे रहा है, यही वो दोस्तों बिहटा सरमेरा सिक्स लेन जो है 131 जी के नाम से जाना जाता है। आप यहाँ से इस रोड पे भी जा सकते हैं। बिहटा सरमेरा रोड आपको यहाँ पर जा कर के मिल जाती है। और यहाँ से आप लोगों को एक सिक्स लेन ऊपर की है और नीचे से आप लोगों को फोर लेन है। तो फोर लेन है दोस्तों पटना गया। और ये जो ऊपर वाला देख रहे हैं ये बिहटा टू सरमेरा है। यहाँ से आप कहीं के लिए भी जा सकते हैं। तो चलिए मैं आप लोगों को पुनः नेशनल हाईवे 22 पे लिए चलता हूँ। तो दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा comment करके ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। और अभी तक आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों पुनः मैं नेशनल हाईवे 22 पे आ चुका हूँ। इसके आगे जब देख रहे हैं कि रास्ता अवरुद्ध है, आगे ओवरब्रिज का कार्य जोरों से चल रहा है और सीधे दोस्तों आप पटना की ओर जा सकते हैं। और इधर में दोस्तों आप लोग सीधे सरमेरा की ओर जा सकते हैं, दनियामा सरमेरा जो इधर देख रहे हैं आप जा सकते हैं।